हेलो स्टूडेंट्स, ASK Classes के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपके सामने है Class 11th का फिजिक्स का एक मॉडल क्वेश्चन पेपर जिसका सेट वन हम यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। ये जो क्वेश्चन है वो इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है कि आपके त्रैमासिक परीक्षा के लिए इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस को रखा गया है। इस मॉडल सेट में जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनकी आप अच्छे से तैयारी कर लीजिए, क्योंकि ये इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो यदि आप इनको तैयार करते हैं तो एग्ज़ाम में डेफिनेटली आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैंने जो चैनल पे कुछ वीडियोस डाले हैं इंग्लिश और हिंदी के, तो इंग्लिश और हिंदी की तैयारी के लिए आप उन वीडियोस को ज़रूर वॉच कर लें ताकि आपके और भी सब्जेक्ट की तैयारी होते रहे। ये जो फिज़िक्स है वो आपका फर्स्ट पेपर है, उसके बाद आपका जो भी पेपर होगा तो उसके हिसाब से मैं आपको one by one model set paper जो है वो प्रोवाइड कराती रहूँगी और साथ में उनके आंसर भी बताऊँगी। तो हम यहाँ पे वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं। सबसे पहले आता है प्रश्न क्रमांक एक, सही विकल्प का चुन, चुनाव यहाँ पे करना है। तो पहला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा व्युत्पन्न मात्रक है? तो इसका जो उत्तर है वो हो जाएगा न्यूटन, ठीक है, ऑप्शन नंबर थर्ड। निम्नलिखित में से मूल मात्रक नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा लीटर। उसके बाद वेग समय ग्राफ द्वारा समय अक्ष से घेरा गया जो क्षेत्रफल है वो क्या दर्शाता है? तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा वो होगा यहाँ पे विस्थापन, बट विस्थापन आपका ऑप्शन में नहीं दिया है। यदि विस्थापन ना आए तो आप दूरी लिख दीजिए, बट जो करेक्ट आंसर है वो मैं आपको बता दे रही हूँ, वो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे विस्थापन। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर फोर, अभिकेंद्र त्वरण सदैव होता है, तो आंसर है केंद्र की ओर। फिर है प्रश्न क्रमांक पाँच, संवेग परिवर्तन की दर किसके बराबर होती है? तो संवेग परिवर्तन की दर बल के बराबर होती है। फिर है रॉकेट नोदन आधारित है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा संवेग संरक्षण पर, क्योंकि जो रॉकेट नोदन है वो न्यूटन के गति के तीसरे नियम पर आधारित है और जो तीसरा नियम है, नियम है वो है संवेग संरक्षण का नियम। फिर है निम्नलिखित में से ऊर्जा का मात्रक नहीं है, तो सही आंसर है वॉट, क्योंकि वॉट जो है वो काय का मात्रक है, शक्ति का। बाकी के ये जो तीन मात्रक है वो ऊर्जा के मात्रक है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने सही विकल्पों को कंप्लीट किया, साथ में समझ भी लिया कि यहाँ पे क्या कारण है कि आपको कौन सा ऑप्शन यहाँ पे चूज करना है। उसके बाद फिर हम आते हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए।
यहाँ हम देखेंगे जो पहला है, कार्य करने की दर को क्या कहते हैं। तो पहले का आंसर हो जाएगा, कार्य करने की जो दर है वो कहलाती है शक्ति। ठीक है, उसके बाद फिर सेकंड वाला क्वेश्चन है, किसी बंद परिपथ में संरक्षी बल द्वारा किया गया कार्य कितना होता है? तो आंसर हो जाएगा शून्य। एसआई पद्धति में बल का मात्रक, तो बल का मात्रक क्या है एसआई पद्धति में? तीसरे नंबर का जो खाली स्थान है वो हो जाएगा न्यूटन। ठीक है, इसको आप कैसे प्रदर्शित करेंगे? कैपिटल एन से। उसके बाद फिर है प्रत्येक क्रिया के बराबर तथा विपरीत क्या होती है? तो चौथे का है प्रतिक्रिया। ठीक है, इसका चौथे वाले खाली स्थान का उत्तर हो जाएगा प्रतिक्रिया। उसके बाद पांचवे में कोणीय वेग का मात्रक होता है, तो पांचवे का जो आंसर है इसको अच्छे से ध्यान से समझ लीजिए, याद कर लीजिए, ये थोड़ा सा अलग है, रेडियन, रेडियन प्रति सेकंड। ठीक है, इसको ध्यान में रखिए। उसके बाद छठवां है वेग प्रवणता का विमीय सूत्र, तो जो छठवां है उसका हो जाएगा टी के ऊपर माइनस वन। ठीक है, फिर है कार्य एक खाली स्थान राशि है, तो इसका जो सातवां है उसका आंसर हो जाएगा अदिश। ठीक है, कार्य एक अदिश राशि है। ठीक है ना, तो यहाँ पे हमने सारे जो खाली स्थान थे वो आपके कंप्लीट कर लिए हैं। अब उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सही जोड़ी बनाइए। तो सही जोड़ी में हम देखेंगे पहला है एक प्रकाश वर्ष, तो ये हो जाता है नौ दशमलव चार छः गुणित एक हज़ार पंद्रह। फिर उसके बाद कार्य, तो कार्य का हो जाएगा यहाँ पे सही जो है आंसर, इसका मात्रक होता है जूल। ठीक है, फिर है शक्ति, तो शक्ति का मात्रक क्या होगा? वाट। ठीक है, अभी मैंने आपको बताया था। फिर उसके बाद कार्य करने की दर, तो कार्य करने की दर क्या कहलाती है? कार्य करने की दर कहलाती है शक्ति। ठीक है, उसके बाद जड़त्व आघूर्ण, तो जड़त्व आघूर्ण का यहाँ पे जो मात्रक है वो है के जी एम स्क्वायर। ठीक है, फिर प्रतिबल, तो प्रतिबल क्या है? प्रतिबल एक अदिश राशि है। ठीक है, फिर उसके बाद मेयर संबंध, मेयर संबंध है C P minus C V is equal to R. तो ये हो गई आपकी सही जोड़ी। अब उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे, देखेंगे एक वाक्य में आपको उत्तर देना है। तो पहला प्रश्न है, मूल राशियां किसे कहते हैं? तो हम देखेंगे कि वे राशियां होती हैं जिनका मान किसी दूसरी राशि पर निर्भर नहीं करता। मूल राशियां वे हैं जिनका मान किसी और राशि पर निर्भर नहीं करता। फिर क्वेश्चन नंबर सेकंड है, एम्पियर तथा न्यूटन में से कौन सा मूल मात्रक है?
तो इसका आंसर है कि जो एम्पियर है वो विद्युत धारा का मूल मात्रक है। ठीक है, यही पूछा था कि कौन सा है न्यूटन और एम्पियर में से, तो एम्पियर विद्युत धारा का मूल मात्रक है, जबकि न्यूटन है व्युत्पन्न मात्रक। ठीक है, फिर थर्ड नंबर का क्वेश्चन है, नियत वेग से गतिशील वस्तु का त्वरण क्या होगा? तो इसका उत्तर है शून्य। फिर है शून्य सदिश किसे कहते हैं? तो इसका आंसर है वह सदिश होता है जिसका परिमाण शून्य होता है और इसकी कोई दिशा नहीं होती। अगला प्रश्न है प्रक्षेप्य किसे कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा पिंड द्वारा तय की गए वक्र पथ को प्रक्षेप्य पथ कहा जाता है और फेंका गया जो पिंड है, फेंका गया जो पिंड है उसको प्रक्षेप्य कहते हैं। फिर उसके बाद है यहाँ पे कार्य का एसआई मात्रक। तो कार्य का एसआई मात्रक होता है जूल। ठीक है, इसको प्रदर्शित कैसे करते हैं? कैपिटल जे से। फिर है द्रव्यमान ऊर्जा तुल्यता समीकरण लिखिए। तो इसका आंसर हो जाएगा E is equal to M C का स्क्वायर। तो यहाँ पे आपका एक वाक्य में उत्तर खत्म होते हैं। उसके बाद फिर हम देखेंगे प्रश्न क्रमांक पाँच। ठीक है, तो प्रश्न क्रमांक पाँच से हम आपको नेक्स्ट वीडियोस में कवर करेंगे, साथ में इसका आंसर भी बताएंगे। इन नोटिस को आप अच्छे से पढ़ लीजिए, याद कर लीजिए। चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और साथ में शेयर करना मत भूलिए। इसी तरीके से एस के क्लासेस के साथ बने रहिए। फिर आती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके इन सारे इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के साथ, जिसमें मैं क्वेश्चन आंसर को कवर करूँगी। So thanks for watching this video.